सब्सक्राइब करें Jyotish SPS चैनल को और बेल को दबाइए हमारी video सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। तो हमारे पास डेली बहुत सारे सवाल आते हैं, कमेंट्स आते हैं, जिसमें ये काफ़ी बार पूछा जाता है कि हस्तरेखाओं को देख के बताइए कि जीवन साथी के अवैध या फिर गुप्त संबंध होंगे या फिर नहीं, मतलब कि के extra marital affair तो नहीं रहेंगे जिसकी वजह से कोई मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम आए। तो अगर आप भी ये जानना चाहते हैं तो इस video के आखिर तक बने रहिएगा, क्योंकि आपकी मैरिज लाइफ से जुड़ी हुई दिक्कतों की आपको प्रॉपर जानकारी इस video में मिलने वाली है। तो शुरुआत करेंगे आपके एक लाइक के साथ, आपका ज़्यादा समय नहीं लेते हैं, आइए शुरू करते हैं। शुरुआत करने से पहले जैसे कि आपको हर video में बताते हैं कि अगर आप लड़के हैं तो अपने राइट हैंड में, अगर लड़की है तो अपने लेफ्ट हैंड में इस जानकारी को देखिएगा। और इसी के साथ अगर आप चाहते हैं हमसे पर्सनली बात करके अपनी समस्या का समाधान, तो लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में हमारे Instagram और ट्विटर अकाउंट का, जाकर आप दोनों अकाउंट पर फॉलो कीजिए। जो भी पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बताएंगे दो तरीके जिसके लिए आपको देखना है। सबसे पहले यहाँ पर शुक्र का पर्वत, शुक्र का पर्वत जो है यहाँ से हम पहला तरीका जान सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर आपको देखना इस प्रकार से है, आप सीधा हाथ कर लीजिएगा, खड़ा हाथ। अब ये तो है लेटा हुआ हाथ, आपको खड़ा हाथ करना है दोस्तों। अब यहाँ पर आपको इस प्रकार से बहुत सारी रेखाएं देखने को मिल जाएंगी। अब अगर आप इस हाथ की एग्जाम्पल को लें, यहाँ पर आपको बहुत बारीक लाइंस देखने को मिलेंगी और वो भी इस डायरेक्शन में दोस्तों, मतलब कि लेटी हुई रेखाएं। अब ये जो रेखाएं हैं जितनी ज़्यादा बारीक रहती हैं और जितनी ज़्यादा लेटी हुई रहती हैं तो दोस्तों उतना ही आपकी मैरिड लाइफ के ऊपर इफेक्ट पड़ता है। जैसे कि शादी के बाद जो है आपका पार्टनर अग्रेसिव नेचर का होता है, मतलब कि जल्दी गुस्सा आ जाना, शॉर्ट टेम्पर रहना, और यहाँ पर जो है छोटी-छोटी बात पे लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, गृह क्लेश रहने के चांसेस ज़्यादा नज़र आते हैं। ऊपर से जो है दोस्तों आपके जो पार्टनर है हो सकता है कि मैरिड लाइफ से खुश नहीं है, जिसकी वजह से है आगे चलकर हो सकता है कि उनका अवैध संबंध हो, किसी आगे और पार्टनर के साथ उनका कोई और रिलेशन चल रहा हो। तो दोस्तों एक से ज़्यादा रिलेशन हो सकते हैं। अब मान के चलिए कि यहाँ पर जो रेखाएं हैं इस प्रकार से बनी हुई हैं और अगर कोई रेखा इस प्रकार से बाहर निकल जाती है आपकी लाइफ लाइन से, अब ये है आपकी जीवन रेखा। अब इस रेखा से ये रेखा बाहर निकल जाए और रेखाएं जितनी ज़्यादा बाहर रहेंगी तो उतना ही ज़्यादा चांसेस बढ़ते जाते हैं extra marital affair रहने के आपके life partner के। और आपको बताना चाहेंगे दोस्तों इस कंडीशन में जो है आपके life partner के जो रिलेशन है वो ज़्यादा भी हो सकते हैं, मतलब कि एक से ज़्यादा।
तो दोस्तों इस प्रकार से आप एनालाइज कर सकते हैं, ये बिल्कुल ही आसान तरीका बताया है। और हाँ, एक और फैक्ट बताते हैं कि अगर ये वाली कंडीशन रहती है जिसमें रेखाएं लेटी हुई ज़्यादा हों तो आपकी फाइनेंशियल कंडीशन में भी प्रॉब्लम रह सकती है। मतलब कि पैसा तो आता है पर टिकता नहीं, जल्द ही खर्च हो जाता है। तो इस प्रकार की जो हैं आपको प्रॉब्लम्स देखने को मिल सकती हैं। पर अगर ये रेखाएं दोस्तों ऑपोजिट डायरेक्शन में हैं, इस प्रकार से खड़ी रेखाएं ज़्यादा हैं लेटी हुई रेखाओं से, तो दोस्तों बताना चाहेंगे कि ये पॉजिटिव साइन है। ये आपकी हैप्पी मैरिड लाइफ को भी दिखाता है, रिलेशनशिप भी स्ट्रांग रहता है और फाइनेंशियल कंडीशन में भी अच्छा खासा आपको बढ़ोतरी देखने को मिलती है। मतलब कि पैसा आता है, बचत रहती है और यहाँ पर पैसे की कमी नहीं होती है। अब इसके बाद दूसरा तरीका ये और भी ज़्यादा आसान है दोस्तों, जिसके लिए आपको देखना है अपनी छोटी उंगली के नीचे बना हुआ बुध का पर्वत। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी इस प्रकार से बनी हुई रेखाएं। अब देखिए दोस्तों, बहुत ही आसान तरीका बताएंगे आपको। मान कर चलिए कि आपके बुध पर्वत के ऊपर इस प्रकार से एक रेखा बनी हुई है और ये इस प्रकार से दो मुखी भी हो सकती है। हो सकता है कि इस प्रकार से मुंह खुला हुआ हो आपकी इन रेखाओं का। तो दोस्तों बताना चाहेंगे कि अगर ये वाली कंडीशन है तो extra marital affair रहने के चांसेस बढ़ जाते हैं। जी हाँ, शादी के बाद जो है आपका पार्टनर अवैध संबंध रख सकता है, गुप्त संबंध रख सकता है किसी और के साथ। और ये भी देखने को मिलता है दोस्तों कि ऐसे व्यक्ति जो हैं फ्लर्टी किस्म के होते हैं, मतलब कि फ्लर्ट ज़्यादा करते हैं। शादी से पहले भी इनके एक से ज़्यादा रिलेशन रहते हैं और शादी के बाद भी अपनी वाइफ या फिर हस्बैंड के अलावा इनके बाहर extra marital affair देखने को मिल सकते हैं। मतलब कि ये काफ़ी रंगीन मिजाज के होते हैं। पर डोंट वरी, ये जो कंडीशन है लंबे समय के लिए नहीं रहेगी। अब यहाँ पर जो है कंडीशन दोस्तों शादी के पाँच से सात साल तक रह सकती है। अब इसके बाद मान के चलिए कि ये जो रेखा है इस प्रकार से तो बनी हुई है, पर ये जो ब्रांच आपको बताई थी ये इस पॉइंट से शुरू होती है, मतलब कि बिल्कुल ही सिरे से। बट अगर मान के चलिए कि एक सिंगल मुखी रेखा है, आगे जाके दो मुखी बन जाए, मतलब कि जैसे कि वाई होता है, अगर ये वाली शेप बन जाती है यहाँ पर, तो दोस्तों यहाँ पर डाइवोर्स होने के या फिर तलाक होने के भी चांसेस हमें ज़्यादा नज़र आते हैं और आगे चलकर दूसरी शादी का भी योग बन सकता है। जी हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल ही सटीक तरीका है। बहुत से लोग पूछते हैं इसके बारे में भी सवाल आते हैं हमारे पास कि हमें क्या बताइए कि दूसरी शादी का योग बनेगा या फिर नहीं। अब मान के चलिए कि बहुत सारे लोग ये भी सोचते हैं या फिर हमारे पास काफ़ी बार देखने को मिलता है, सवाल जो आते हैं कि यहाँ पर दो रेखाएं हैं तो क्या दो शादियां होंगी? बट ये बिल्कुल भी सही नहीं है दोस्तों। ये आपने कहीं से सुना होगा या फिर आपको किसी ने बताया होगा कि दो रेखाएं होती हैं तो दो शादियां होंगी, तो इसका मतलब तीन रेखाएं या फिर चार रेखाएं होंगी तो क्या चार शादियां होंगी, वो भी आज के मॉडर्न टाइम में, जो कि बिल्कुल ही गलत है दोस्तों। अब आप इसे खारिज कर सकते हैं और सही तरीका यही है कि एक रेखा बनी हुई है और आगे जाके दो हिस्सों में डिवाइड हो जाए तो ये दो शादी का योग बनाती है। और हाँ दोस्तों, यहाँ पर यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि अवैध संबंध के जो चांसेस हैं वो बढ़ जाते हैं और यहाँ पर दूसरी शादी का योग बन सकता है। अब इसके बाद मान के चलिए कि आपके बुध पर्वत के ऊपर रेखा जो है उसकी डायरेक्शन छोटी उंगली की ओर है, या फिर ये जो रेखा है बहुत ज़्यादा लंबी है। तो दोस्तों इन दोनों ही कंडीशंस में जो आपका रिलेशनशिप है आपके पार्टनर के साथ काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर रहता है। जी हाँ, मनमुटाव रहते हैं, छोटी-छोटी बातों पर लड़ाई झगड़ा होना और इस प्रकार से जो ग्रह क्लेश बढ़ते ही चले जाते हैं। और यहाँ पर यह भी देखने को मिलता है कि इनके जो रिलेशनशिप में आ, किसी प्रकार की बाहरी, मतलब कि बाहर से कोई हो सकता है कि अवैध संबंध रखा हुआ है तो उसकी वजह से सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होने के हमें चांसेस रह सकते हैं। या फिर आपका जो पार्टनर है आपके ऊपर ही डाउट कर सकता है, या फिर ज़्यादातर छोटी-छोटी बात पे रोक टोक रह सकती है, नहीं जाना है या फिर नहीं करना है, इस प्रकार की प्रॉब्लम रह सकती हैं। और खुद जो है पार्टनर सब कुछ करता है, तो इस प्रकार की प्रॉब्लम रह सकती है। और इसके अलावा ये भी देखने को मिलता है कि आपका जो मृत्यु है आपके पार्टनर से पहले होगी, मतलब जो आपका पार्टनर है वो लंबे समय के लिए जीवन को व्यतीत करता है और आपकी जो मृत्यु है वो पहले हो सकती है। अब इसके बाद मान के चलिए कि यही रेखा नीचे की ओर है, मतलब कि नीचे की ओर इसकी डायरेक्शन जा रही है और वो भी हृदय रेखा की ओर। तो दोस्तों इस कंडीशन में आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये एक पॉजिटिव साइन है और देखने को मिलता है कि ऐसे व्यक्ति जो हैं खुश मिजाज होते हैं और हैप्पी मैरिड लाइफ होती है। पार्टनर जो है सपोर्ट करने वाला मिलता है, मतलब कि अगर आप कोई भी कार्य करना है तो उसमें आपको सपोर्ट मिलेगा, सहयोग मिलेगा, कदम से कदम मिला के चलने वाला पार्टनर मिलेगा, जो कि बहुत अच्छा संकेत है। पर इस कंडीशन में जो है दोस्तों आपकी हो सकती है कि उम्र लंबी हो और आपके जो पार्टनर की उम्र है वो कम हो, मतलब कि आपका पार्टनर जो है आपसे पहले मृत्यु को प्राप्त करता है, तो इस प्रकार की कंडीशन रह सकती है। अब इसके बाद दोस्तों आपको कुछ एक्स्ट्रा पॉसिबिलिटी बताती हैं। मान के चलिए कि आपके बुध पर्वत पे इस प्रकार से एक लंबी रेखा है, उसके बाद छोटी-छोटी रेखाएं हैं। तो दोस्तों इस कंडीशन में जो है शादी होने में प्रॉब्लम आएगी, मतलब कि शादी के लिए रिश्ता तो आता है पर बात पक्की नहीं हो पाती है, तो शादी देरी से होगी। अब यहाँ पर मान के चलिए कि आपके लंबी रेखा पहले है और उसके बाद छोटी छोटी रेखाएं बनी हुई हैं, मतलब कि बिल्कुल ही ऑपोजिट। तो इस कंडीशन में शादी तो जल्दी हो जाती है, मतलब शादी पहले हो जाएगी, बट शादी होने के बाद जो है प्रॉब्लम्स रह सकती हैं। किसी प्रकार का लड़ाई झगड़ा रहना, गृह क्लेश रहना और ऊपर से यहाँ पर आपके पार्टनर के extra marital affair के संकेत भी नज़र आते हैं। पर दोस्तों ये जो कंडीशन है लंबे समय के लिए नहीं रहती है, डोंट वरी। यहाँ पर जो है शादी के पाँच से सात साल तक ही ऐसी प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिलेंगी। उसके बाद जो है प्रॉब्लम में सुधार भी आएगा और आपकी हैप्पी मैरिड लाइफ भी होगी। तो दोस्तों ये थी कुछ खास जानकारियाँ जहां पर आपको बताया कि आप अपनी हस्तरेखाओं से कैसे जान सकते हैं कि आपके life partner के अवैध संबंध या फिर गुप्त संबंध तो नहीं होंगे। I hope कि आपके सभी डाउट्स यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे, बट अगर अभी भी मन में कोई डाउट या सवाल रह गया हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आगे आप किस टॉपिक के ऊपर video देखना चाहते हैं तो वो भी आप हमें सजेस्ट कर सकते हैं। पर एक जरूरी बात जो आपको हमेशा याद रखनी है कि palmistry 100% एक्यूरेट नहीं होती है, मानने वाले मानते हैं इसके अकॉर्डिंग ही आगे कदम बढ़ाते हैं। बट अगर आपको इनमें विश्वास नहीं है तो आप अपना विचार हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और ये video पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें नेक्स्ट video के अपडेट के लिए। मैं आपसे मिलूंगा एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तो मुझे इजाज़त दीजिएगा। नमस्कार।